कि एक्सराइज 2.3 तो फॉल्विंग एक्वेशन्स एंड चेक रिजर्ट एक्वेशन्स दे रखें बच्छों आपको सौल करना है और मतलब वेरिफाइज करना है कि जो आंसर आप निकालेंगे अगर उसको एक्वेशन में पुट करें क्या वैल्यू से वा रही है ठीक है कु यह होती है लेफ्ट हैं इनके साथ आपको डील करना है जो लाइक टम्स है लाइक टम्स का मतलब है प्री टू एक्स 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 हो जाएगी इस इक तरफ ले जाएंगे और मैंने आपको अच्छे से बताया था अगर यह चीज इधर प्लस टू एक्स है तो इधर जाके अब अगर आपको यह वैरिफाई करना है तौ एक्स की वैली आप इस इक्वेशन में पुट करेएंगे तो टू एक्स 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 है डू परी इतिंग इस इक्वालस टू टू एक्से एक्स हो टू टू अटिस 6 plus 8 54 equals so we can say left hand is equals right hand so yes this value is verified x is okay अब नहीं बाद बड़ा simple question है question no.2 देखते हैं अब 2 question no.2 5 t minus 3 is equals 3 t minus 5 की question आपको दिया हुआ है अब इसको solve करिए जो टी की terms उनको एक तरफ ले आई है 5 t minus 3 t equals minus 5 plus 2 अब आप कहेंगे सर आप ती को इधर लाए क्या हम 5 को उधर ले जा सकते हैं बिलकुल ले जा सकते हो लेकिन इधर यह plus का है उधर जाके माइन इस तो टी माइनस 5 प्लस 2 आव मुच इट इस इस माइनस 2 ऑके अव टी इस इपल्स इस तीम इन ग्या सै की कितने आगी इसस economy味ट आगी अचनील मैंस 8 मों इस तो मिश्क्यू है की तो मिस्टेक्स यह सापनों की और मिन यह कीटोजी कि। आव T into LHS, 5T minus 3, okay, now 5T is minus 1 minus 3, is minus 5 minus 3, gain minus 8, so we can say LHS is equals, it is verified, so you can verify your value, whatever value you got here, T, E, X, Y, आप उसको LHS, RHS में put करिए, अगर दोनों की value सेम आ रही है, आपका right answer बिल्कुल है, question number 2 के बाद, मैं आपके लिए करूँगा question number 6, question number 6 कर देते हैं, चलिए, 8 plus 6, 8X plus 4 equals 3, X minus 1 plus 7, verify नहीं करूँगा, आप खुद करेंगे, चलिए, solve करते हैं, 8X plus 4, 3X minus 3 plus 7, okay, यहां से कितना हो गया, 4, or 8X minus 3X, 4 minus 4, cancel out हो गया, नहीं कितना बचा, 5X equals to, X is equals to 0 by 5, okay, 5X k equals to 0 आगया, सारी कि सारी बाद, आपके जिए, this is question number 1, 2nd and 6, now we are going to discuss question number 9, then I will discuss question number 10, so question और करेंगे, exercise complete, question number 9, again very easy, 2Y plus Y, same terms को एक जगे आप करेंगे, 26 by 3 minus 3, it is 3Y is equals, how much it is, 21 by 3, क्योंकि पेटा आपका जो denominator है, same है, so simple आप denominator को minus कर देजिए, 26 minus 5, 20, okay, cross multiply करेंगे, यहां के लिखेंगे, हम cross 5, so this is 9Y is equals 21, 5 is equal, 9, 3, 7, so Y is equals 7 by 3, last question, but not the least, 10th question, 3M is equals 5M minus 8 by 5, okay, 3M minus 5M is equals minus 8 by 5, this is how much minus 2M equals 8 minus 8 by 5, this minus minus plus, so M is equals 4 by 5, this 2 से 4 आपका करेंगे, M is 4 by, this is your exercise, 2.3, next class में discuss करेंगे, next video में exercise 2.4, और आपको थोड़ा सा काम आप भी कर लो, यार यह वीडियो वीडियो थोड़े सी शेयर कर दो, हर टीचर आपको यहां बताता है आके ना और पांच फ्रेंड्स को अपने आगे इसको फॉर्वड करो, कोई डाउट है तो स्कूल जी आप पर जाओ, अपना डाउट डालो, वो स्कूल जी आप कहने को एफ है लेकिन एडुकेशन का फेस्बूक है जिसमें आपको लगबग सारे हिसार के सारे हर्याना के भारत के बच्चे भी मिल सकते हैं, सारे बच्चे जब डाउट स्पोचेंगे अपका लाव भी बढ़ेगा और आपको लगेगा कि आप सेफ है अगे तो आपने जल्दी पढ़िए और उठने ही तेजी से इनको आगे प्रेंगे तेंक युवेरी मच वेरी मच वेरी मुच